वो कौन था? क्योंकि अभी तो मैंने पहली सांस भी ना ली थी और उसकी धड़कनें तेज हो चुकी थी। मेरी पहली किलकारी सुनते ही पूरे अस्पताल में मिठाई बढ़ चुकी थी। याद नहीं मुझे कि पहली बार किसकी गोद में गिरा था, पर शायद शायद उसी का हाथ था सबसे पहले मेरे सर पे फिरा था। हाँ, खाने की तंगी थी हमारे घर में, पर फिर भी खिलौनों से सजा रखा था। अपने सपने बीच में ही छोड़कर मेरे लिए गुल्लक में पैसे बचा रखा था। कौन था वो आदमी? क्योंकि लफ्ज़ों की दुनिया से तो मैं अब भी अनजान था, पर ना काम, ना दुनिया, ना दोस्त, बस मेरा हंसता चेहरा ही उसकी असली जान था। दिन भर वो धूप में तपते रहता, मिट्टी में अपना बदन भिगोते रहता था, लेकिन घर आते ही सब छोड़ छाड़ कर कभी मुझे हवा में उछालता, कभी हाथी, कभी घोड़ा बनकर मुझे सीने से लगाते रहता था। वो खुद अनपढ़ गंवार रह गया था शायद, पर मुझे पढ़ा रहा था। पैरों में मेरे छाले ना पड़ जाए इसीलिए कंधे पे बैठा के मुझे स्कूल ले जाया करता था। कौन था वो जो अपने हिस्से की रोटी मुझे खिलाकर खुद भूखे पेट सोता था? खुद फटे पुराने कपड़े पहन लेता, पर हर दिवाली मुझे नए कपड़े पहनाता था। एक छोटे से घर का किराएदार था, छः लोगों के परिवार का बस वही एक सहारा था। माँ की दवाइयाँ, बहन की शादी और मेरी हर ख्वाहिश के लिए किसी और के सामने हाथ फैलाए, सिर झुकाए किस्मत का मारा था। आखिर कौन था वो जिसे बुखार तो आता था लेकिन गोली नहीं लेता था, दर्द तो होता था लेकिन बांट नहीं पाता था, और शायद शायद आंसू तो आता था उसकी प्यारी सी आंखों में लेकिन कभी बह नहीं पाता था। आखिर कौन था वो जो मेरी जवानी के साथ खुद बूढ़ा हो रहा था? दर्द ने उसके पैरों को जकड़ रखा था, पर मेरे लिए वो भाग रहा था। जवानी मुझ पर चढ़ती गई, बाल उसके सफ़ेद होने लगे। जवानी मुझ पर चढ़ती गई और बाल उसके सफ़ेद होने लगे। जो अब तक मेरे आंखों के साथी थे, आज वही आंसू उसके आंखों से रोने लगे। घुटनों से लेकर चलने तक का सफ़र मैंने उसके साथ तय किया था, लेकिन अब जवानी मुझे दौड़ने के लिए कह रही थी और वो मेरे साथ दौड़ नहीं सकता था। इसीलिए अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए इतना नीच बन चुका था कि उसे बीच राह में बेहाल बेसहारा गिरता हुआ छोड़ देना चाहता था। आखिर भूल जो गया था। कौन था वो? क्योंकि अब पैसा जो कमाने लगा था तो उसकी हर एक नसीहत मुझे गुस्सा दिलाने लगती थी। और बेटा सब ठीक तो है ना, उसकी ये हमदर्दी भी मानो मेरे सीने में आग लगाती थी। वक्त ने करवट बदली। आज तक मैं किसी का बेटा था, अब मैं भी वही आदमी बन चुका था। वही सपने, वही ख्वाहिशें और वही छोटा सा चेहरा मेरा खुदा बन चुका था। इससे पहले कि मैं अपनी गलतियों का बोझ हल्का कर पाता, वक्त ने एक बार फिर अपनी ताकत दिखाई, ताकि वही वक्त मुझ पे हंस पड़ता। और अगली सुबह मेरे माथे की सबसे मजबूत छत का हर एक पन्ना खाक बन चुका था, क्योंकि वो मेरा बाप था, क्योंकि वो मेरा बाप था जो राख बन चुका था। और वीडियो के लास्ट में इतना ही कहना चाहता हूँ कि संभाल लेना, संभाल लेना उन लड़खड़ाते हुए कदमों को जो आज एक छड़ी का सहारा लेकर चल रहा है, क्योंकि याद रखो कल तुम्हारा भी बेटा समझदार होगा और अगर नहीं कर पाए अपने पिता से सच्ची मोहब्बत तो वही बेटा इन्हीं लफ्ज़ों का हकदार होगा। और दुआ करता हूँ, दुआ करता हूँ वो लम्हा तुम्हारी ज़िंदगी में कभी ना आए, क्योंकि उस लम्हे का हर एक कतरा बहुत ही दर्दनाक होगा। लेकिन वक्त अभी भी बचा है तुम्हारे पास थोड़ा सा, क्योंकि कल इसी वक्त का हर एक लम्हा तुम्हारा कर्जदार होगा। और ज़रा सोच कर देखो, आज तो वो तुम्हारा बाप है, कल अगर वो ना रहे तो क्या होगा। और जन्नत का ख्याल रखते हो अपने जहन में कभी, हाँ कि जन्नत का ख्याल रखते हो अपने जहन में कभी, तो याद रखो कल तुम्हारा भी यही किरदार होगा। इसीलिए सीने से लगा लेना उस आदमी को, क्योंकि कल वही बाप जन्नत का सरदार होगा।